हाँ जी, आ जाओ। आज हम लोग सेशन 34 करने वाले हैं। अभी तक 33 तक कर चुके हैं। बहुत ढेर सारे इंटरेस्टिंग वर्ड्स हम लोग सीख चुके हैं। आज हम लोग कुछ नया सीखेंगे। Origin and related words. No fatigue, ऐसा आदमी जिसको थकान होती ही नहीं है। इनडिफेटिगेबल, अभी पढ़ के आए हो। Is derived from the derived form of fatigue, fatigue का डिराइव्ड है। इसको थोड़ा पतला कर लेते हैं, बहुत मोटा आ रहा है। Okay, in is a negative prefix, in एक नेगेटिव प्रीफिक्स है। इनजस्टिस, जस्टिस के आगे लगा दो इनजस्टिस, मतलब आपके साथ अन्याय हो रहा है। द सफिक्स एबल, एबल का मतलब being able to, hence literally indefatigable means unable to be fatigued, जिसको थकाया नहीं जा सकता। नाउन इज इनडिफेटिगेबल। चलो आगे। How simply can one be ingenuous is complimentary term, though its synonymous synonyms knave, gullible और क्रेडुलस आर फेंटली डिरोगेटरी। जो इंजीनियस है ये जो थोड़े से ये कॉम्प्लीमेंट्री टर्म है, बट जिनके सिनोनिम्स है लाइक नेव, गलिबल और क्रेडुलस, ये थोड़े से डेरोगेटरी हैं। डेरोगेटरी टर्म क्या होते हैं? जो नेगेटिव मीनिंग इम्पार्ट करते हैं। To call people ingenuous implied that they are frank, open, artless. In other words, not likely to turn to put anything over you, nor apt to hide feelings or thoughts that more sophisticated person would consider it wise, tactful or expedient to conceal. Basically कह रहा क्या, ऐसे आदमी फ्रैंक होंगे, ओपन होंगे और आर्टलेस होंगे। आर्टलेस होने का मतलब क्या है? बनावटी बातें नहीं करेंगे। In other words, not likely to try to put anything over you, कुछ भी ऐसा बड़ा चढ़ा के नहीं बताएंगे। हाइड फीलिंग्स और thoughts and that more sophisticated person person would consider it wise, tactful and expedient to conceal. Basically अगर आपके थॉट्स हैं, फीलिंग्स हैं, तो उनको छुपा के खूब मिर्च मसाला लगा के ऐसा कुछ बताने की कोशिश नहीं करेगा। जो चीज़ें हैं एकदम साफ सुथरी सिंपल चीज़ों को रखने की कोशिश करेगा। The noun is ingenuous, sorry ingenuous should should not be confuse with ingenious. Ingenious दूसरा चीज़ होता है। इंजीनियर इंजूनियस और इन इंजूनियस और इंजीनियस में थोड़ा सा अंतर है आई का। Ingenious, clever, shrewd, inventive. Note slight difference spelling, ठीक है। The noun form is ingenuous, ingenious, ingenuousness and ingenious. Of ingenious, ingenuity. देखो इंजीन्यूटी इसका नाउन फॉर्म है, इंजीनियसनेस इसका नाउन फॉर्म है और इंजीनियसनेस भी इसका नाउन फॉर्म है। To call people knave is to imply that they have not learn the way of the world. उन्होंने दुनिया की सारी चीज़ों को नहीं जाना। नेव, नूब, ये सब वर्ड है। कोई व्यक्ति गेम में नया नहीं आता है, नूब है ये तो, नेव है, या इस आदमी को पता नहीं है दुनिया कैसे काम करती है। Are therefore idealistic and trusting beyond the point of safety. Such idealism and trust have probably came from the ignorance and in ignorance or inexperience. The noun is knavette. Knave उसको भी उसको कहते हैं जो वहाँ जिसने कुछ ज़्यादा सीखा नहीं है अभी ज़िंदगी में, अभी नया नया है। क्रेडुलस, क्रेडुलस के आदमी होता है implies a willingness to believe almost anything no matter how fantastic. जो क्रेडुलस आदमी होता है वो किसी की बात पर बिलीव करने के लिए तुरंत तैयार है। क्रेडिबिलिटी से आता है, अगर किसी आदमी की क्रेडिबिलिटी है मतलब उस आदमी को सब, उस आदमी का पर आप भरोसा कर सकते हैं। क्रेडुलस ये आदमी सबकी हर हर बात पे, सबकी बात पे भरोसा किए जा रहा है, किए जा रहा है, ठीक है। इट डजेंट मैटर वो आदमी कितना ज़्यादा गप्पी टाइप का है, ठीक है। वर्बोज होता है ना वर्ड, वॉल्यूबल, वर्बोज, ऐसा करके उसकी बात पे भी यकीन करेगा। Credulity like naivety usually results again from ignorance or inexperience or perhaps from inability to believe that human beings are capable of lying. आप अगर सब पे आंख बंद कर भरोसा करोगे तो आप तो मूर्ख ही हो ना, आपने अभी देखा नहीं कि दुनिया किस तरह से काम करती है। तो अब नेक्स्ट वर्ड है गलीबल। गलीबल क्या होता है? जिसको आराम से आप इजीली ट्रिक कर सकते हो, इजीली फूल कर सकते हो और इजीली, ओहो ये वर्ड्स बहुत मिसिंग है print, wait second, okay, easily fooled and easily imposed on, easily derogatory, H I M दो वर्ड गायब है, easily imposed on. It is a stronger word that credulous and is more derogatory, ये ज़्यादा डेरोगेटरी है। Gullibility results more often from stupidity than from ignorance और इनएक्सपीरियंस। गलिबिलिटी बेसिकली स्टूपिडिटी से आती है, आपको आराम से बेवकूफ़ बनाया जा सकता है तो आपकी स्टूपिडिटी है, इग्नोरेंस है, इनएक्सपीरियंस है आपको। दीज फोर सिनोनिम्स कौन सा? इंजीनियस, नेव, क्रेडुलस और गलिबल, ये सब एक दूसरे के आसपास ही है, ज़्यादा इनमें डिस्टिंक्शन नहीं है। बट एक चीज़ याद रखना है, इंजीनियस पॉजिटिव रिस्पॉन्स है, मतलब कोई आदमी सिंपल लाइफ जीता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल लाल बहादुर शास्त्री का एग्जांपल ले सकते हो, तो इंजीनियस आदमी था, तो ये पॉजिटिव सेंस में इस्तेमाल कर सकते हो। नेव का मतलब इनएक्सपीरियंस आदमी है, जिसको आराम से तुम यहाँ पे भी पढ़ रहे थे ना, फूल, अभी जो वर्ल्डली मैनर को भी नहीं जाना है, अभी उसको सीखना बाकी है। क्रेडुलस जो आदमी हर आदमी हर चीज़ पे आराम से बिलीव कर लेता है, ये आदमी क्रेडुलस है। और गलीबल क्या है? गलीबल वो आदमी जिसको तुम आराम से कुछ भी बना के, कुछ भी बता करके उसको ईजिली बेवकूफ़ बना सकते हो। ये बेवकूफ़ी स्टूपिडिटी की वजह से आती है। चार सिंपल वर्ड्स हैं, आसपास हैं, but they contain areas of distinction worth remembering. Let's let's review. देखो क्या है, इंजीनियस फ्रैंक है, नॉट गिवन टू कंसीलमेंट, कुछ छुपाएगा नहीं, साफ साफ बात करेगा। नेव इनएक्सपीरियंस, अनसोफिस्टिकेटेड, ट्रस्टिंग है। Credulous willing to believe, not suspicious suspicious और स्केप्टिकल, किसी चीज़ पे उसको डाउट नहीं है, जो बोल रहे सब सही है। गलीबल इजीली ट्रिक, जिसको आराम से बेवकूफ़ बना सकते हो। Believe and disbelieve. Credulous comes from Latin credo, to believe, the same root found in credit. If you people believe in honesty, they will extend credit to you, they will credit what you say. देखो बेसिकली क्रेडुलस अभी क्रेडिट से आ गया, क्रेडिट आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है पैसा, ठीक है।
अगर लोग आपकी ऑनेस्टी पे बिलीव करते हैं तो क्या करेंगे, अपना क्रेडिट बढ़ा देंगे। मतलब मान लेते हैं आप बहुत ऑनेस्ट आदमी हैं और आप गए कि भैया हमको दस हज़ार रुपये चाहिए था, आपकी क्रेडिबिलिटी है गांव में कि हाँ आप पैसे लौटा देते हो, तो आपको लोग पैसे दे देंगे। अगली बार अगर बीस हज़ार रुपये दोगे तब भी आपको लौटा देंगे, आप, आपको पैसे दे देंगे लोग, क्योंकि आप पैसा रिटर्न करते हो। लेकिन वही एक आदमी जो पाँच रुपये भी लेता है तो नहीं देता है, तो that is उसकी क्रेडिबिलिटी है नहीं, he lacks credibility. Ous is adjective suffix that uh, usually signifies uh, full of, so strictly credulous means full of believingness, जिसको आप बहुत ज़्यादा बिलीव कर सकते हो। Do not confuse credulous with credible. देखो क्रेडुलस और क्रेडिबल में अंतर है। क्रेडुलस में क्या है, वो हर चीज़ पे बिलीव कर रहा है। क्रेडिबल आदमी क्या है, जो उस लायक है बिलीव करने के। In the latter word we we see combined word credo believe with able. इसका मतलब क्या है, कैन बी, जिसको आप बिलीव कर सकते हो। Credible can be believed, but credulous हर चीज़ पे बिलीव कर रहा है। Let let's chart some differences. Credulous listeners, those who fully believe what they hear. मतलब अगर आप मोदी जी को सुनकर उनकी सारी बातों को यकीन कर लेते हो तो आप एक क्रेडुलस लिसनर्स हो। अ क्रेडिबल स्टोरी जिस पर आप बिलीव कर सकते हो। अगर हमने कहा कि महात्मा गांधी ने दांडी मार्च किया और बहुत ढेर सारा उनका हमारे फ्रीडम में, फ्रीडम दिलाने में कंट्रीब्यूशन था, तो that is a credible story, that is a genuine story. An incredulous attitude मतलब क्या है, एन एटीट्यूड ऑफ स्केप्टिसिज्म और नॉन बिलीफ। आप कोई भी बात सुनते हो यकीन ही नहीं करते हो, ठीक है। अब जैसे आ, हमने मार्स मिशन बहुत ही सस्ते में कर दिया, बट आप इंडियन सिस्टम से ज़्यादा खुश नहीं हो, इंडियन इसरो पे आपको ज़्यादा भरोसा नहीं, हो ही नहीं सकता, ऐसे कैसे बना दिया। तो स्केप्टिसिज्म है, इसको हर चीज़ पे डाउट है, हर चीज़ पे क्वेश्चन करना, तो इनक्रेडिबल, इनक्रेडुलस इन जो है एक नेगेटिव प्रीफिक्स है। और क्रेडुलस जो बिलीव करता है हर चीज़ पे, इनक्रेडुलस जो किसी भी चीज़ पे बिलीव नहीं करता, हर चीज़ को क्वेश्चन करता है। Incredible story, one that can not be believed, ऐसा स्टोरी जिसको आप बिलीव नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि स्टोरी हो सकती है भगत सिंह की, एक यंग आदमी जो इतना यंग था कि मतलब आजकल के यूथ यंग में तो टिकटॉक बना रहे हैं, वो आदमी देश के लिए फांसी पे चढ़ गया। That is an incredible story, incredible, that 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 was an incredible person, one that can not be believed कि ऐसा आदमी था। Once Einstein said this for Gandhi कि लोग बिलीव नहीं करेंगे कि ऐसा व्यक्ति कभी धरती पर चला था। That was Gandhi. Incredible characters, person who are so unique that you can scarcely believe they exist. जो इनक्रेडिबल कैरेक्टर्स होते हैं आप उसको बिलीव ही नहीं कर सकते कि आदमी धरती पर एग्जिस्ट किया भी था, ठीक है। जैसे महात्मा गांधी का एग्जाम्पल दिया, जैसे characters of Shakespeare were all incredible characters. Take Hamlet, take Ophelia. Ophelia is such a great character. Um, King Lear. Now, noun are formed as follows: credulous, credulity, credulous, incredulity, credible, credibility, incredible, incredibility. To check your understanding of these distinction, uh, distinctions, try the next test. Use credulous, credible or corresponding negative or noun form in the following sentence. She listened to her husband's confession of his frequent infidelity, for she had always considered him a paragon of moral uprightness. देखो ऐसा तो हो नहीं सकता है ना, तो यहाँ पे आएगा क्रेडुलसली, क्रेडुलसली, ठीक है। He told his audience an incredible and fantastic story of his narrow escapes. He will believe you. He is very credulous. तुम उसे कुछ भी बोलो वो यकीन कर लेगा। Make your characters more, uh, you want to reduce more credible, uh, credible, credu, uh, credible, believable बनाओ उनको थोड़ा सा, ऐसा क्रेडुलस कर दो, ओ यू एस, वही तो मैं कह रहा हूँ, कुछ गड़बड़ हो रहा है ना, एल स्पेलिंग गड़बड़ है, फिर से लिखो C E D U L O, credulous. If you want believable बनाओ ताकि लोग उस पर यकीन करें। We listened dumbstruck full of, we listened dumbstruck full of to shocking details of corruption and vice. इस पे बिलीव ही नहीं हो रहा तुम्हें, तो इस पे तुम क्या लगा सकते हो? ये कौन सा नंबर है? ये पांचवा नंबर है ना, इस पे बिलीव नहीं कर पा रहे हो तुम, डम स्ट्रक हो गया तो इनक्रेडुलस होना चाहिए, इनक्रेडुलस, फुल ऑफ इनक्रेडुलिटी यहाँ पे आएगा, इन अरे यार do lity to the shocking details of corruption and vice. He has the most incredible good luck, incredible good luck. The incredibility of it. How can such thing happen? Naive people accept with complete, naive people है ना, credulity, Uh, credu, credulity, credulity, whatever anyone tells them. Do you believe me? Sure, your story is uh, credible enough, believable enough. I'm not objecting to the total of a story, but you, uh, but only to your thinking that I am. I'm not objecting to the total incredibility. हो सकता है इसमें से कुछ सही हो, incredibility of your story, but only to your thinking that I am credulous enough. तुम्हारी बातें सुनने को तैयार हो। What people believe in, credo is to believe, is the origin of four other useful English words. Credo, personal belief, code of ethics, the principle by which people guide their action, creed. Creed credo से रिलेटेड है, बट इसके साथ एक प्रॉब्लम है, ये रिलीजन से रिलेटेड है, रिलीजियस बिलीफ से related, like Catholicism, Judaism, Protestantism, Hinduism etcetera. Credo क्या मतलब क्या है? क्रेडो मतलब personal belief, code of ethics, the principle by which the people guide their action. Credence, belief, as in I place no credence in his story, or why should I uh, give any credence to what you say? Credentials, a document of documents, a document or documents providing a person's right to to a title or privilege, a right to be believed, as in the new ambassador presented his credentials. Credentials कभी आपके पासवर्ड्स को भी कभी कभी क्रेडेंशियल्स कहा जाता है। पासवर्ड मतलब जो आपकी ऑथेंटिसिटी को ऑथेंटिसिटी को प्रूव करे कि हाँ आप यही व्यक्ति हो, आपको प्रूव कर दें हाँ यही व्यक्ति हो। जो क्रेडेंशियल्स होते हैं यही होते हैं। आपका आधार हुआ, आपका वोटर आईडी हुआ, आपका और कोई डॉक्यूमेंट हुआ जो गवर्नमेंट दी है, जैसे डीएल हुआ, ये सब क्या करता है, आपकी ऑथेंटिसिटी को प्रूव करता है, हाँ आप यही व्यक्ति हो, तो ये आपके क्रेडिबिलिटी को प्रूव करता है, पर्सन राइट, टाइटल और प्रिविलेज को प्रूव करता है कि हाँ मैं ही हूँ डीएम इस जगह का, तो आपको सारे जो प्रिविलेजेस हैं वो मिलेंगे। क्रेडेंस का क्या हुआ? Believe as in I place no credence in his short story. Believe, believe कर देना क्रेडेंस। क्रीड एक रिलीजन से जुड़ा होना, और इसके पहले क्या है? क्रेडो। क्रेडो क्या होता है? Personal belief. चलो, head and tails. We can hardly close our book on words suggestion suggested by ingenuous without looking at the other side of the coin. If ingenuous uh, means frank, open, and in uh, disingenuous uh, should mean not frank or open, but disingenuous people. Disingenuous people are far more than simply not ingenious. They are crafty, cunning, dishonest, artful, insincere, untrustworthy. देखो बेसिकली कह रहा है कि देखो दोनों चीज़ों को जानना ज़रूरी है। अभी हम जाने क्या कि इंजीनियस आदमी क्या होता है, सिंपल होता है, अपना सिंपल लाइफस्टाइल होता है उसका, बट द सेकेंड वर्ड अगर किसी के आगे लगा दोगे डिस, तो डिस इंजीनियस आदमी क्या होगा, उसका अपोजिट होगा, जो सिंपल नहीं रहेगा, वर्ल्डली रहेगा। बट ऐसा नहीं है, ये वर्ड और ज़्यादा घटिया है। अगर किसी को आप डिसइंजीनियस बोल देते हो, इसका मतलब क्या है, वो सिंप वो बहुत क्राफ्टी है, कनिंग आदमी है, डिसऑनेस्ट है, आर्टफुल है, मतलब बेवकूफ़ बनाने का अलग अलग तरीके ढूंढता रहता है, इनसिंसियर है, और ट्रस्ट तो उस पर बिल्कुल कर ही नहीं सकते हो। And they are all of these while making a pretence of being simple, frank and above, और बनेंगे ऐसे जैसे मैं बहुत सिंपल आदमी हूँ, मैं एकदम ग्राउंडेड आदमी हूँ, but in reality they are all cunning, dishonest, artful, insincere, untrustworthy. You are thinking of a wolf in a sheep's clothing. It's a good analogy. ठीक है, आ, वही भेड़ की भेड़ की खाल में भेड़िया वाला यहाँ पर डायलॉग है, wolf in sheep's clothing. Similarly, a remark may be disingenuous as may also a statement, an attitude, a confession. एक रिमार्क भी डिसइंजीनियस हो सकता है, जैसे यार एक बच्चा फेल हो गया, अरे तुमने कितना बढ़िया काम किया है, ठीक है, अरे मत पढ़ो यार, बिना पढ़े पास कर जाओगे तुम, तुम इतने टैलेंटेड हो, तुमको चढ़ा रहा है, बट असली में उसको पता है कि अगर ये नहीं पढ़ेगा तो फेल हो जाएगा। As may also statements and attitude a confession. Add ness, ness लगा दो तो क्या बन जाएगा, डिसइंजीनियसनेस नाउन हो जाएगा। अब यहाँ पे सफिक्स प्रीफिक्स लगा के करना है, क्रेडो, क्रेडिबिलिटी, चलो, indefatigability, ingenuousness, ingenious, ingenuity, knave, knavette, credulous, incredulous, gullible, gullibility, credible, incredible, credulity, incredulity, credibility, incredibility, credo, creed, credence, credentials, disingenuous, uh, disingenuousness. चलो ओके, इनडिफेटिगेबिलिटी, जिसको थका नहीं सकते हो तुम, आ जाओ। इनजेन्युअसनेस, इंजीनियसनेस जो हर चीज़ पे स्केप्टिसिज्म करेगा। डिसइंजीनियसनेस, कनिंग आदमी होगा ये, बहुत दुष्ट आदमी होगा ये। ये रहा ऊपर में, चलो ऊपर का काम ही खत्म हो गया। नेवेट, क्रेडिबिलिटी, अगर आदमी की किसी क्रेडिबिलिटी है तो क्या होगा, वो बिलीबिलिटी होगा उसका। इनक्रेडिबिलिटी, इनक्रेडिबिलिटी क्या होगा, अब यहाँ पे बचा तीन वर्ड जिसमें है इनक्रेडिबिलिटी, क्रेडेंस और क्रेडो। क्रेडेंस मेरे ख्याल से पर्सनल कोड ऑफ एथिक्स को कहेंगे क्रीडो, क्योंकि वही होगा।
Let me सी, मेरे ख्याल से क्रेडेंस का फ्रैंकनेस होना चाहिए, क्रेडो का फ्रैंकनेस होना चाहिए। एट्थ का आपका क्रेडो, वही तो कह रहा था, क्रेडो का मतलब पर्सनल कोड ऑफ एथिक्स हो गया। और क्रेडेंस का हो जाएगा आपका बिलीव या ट्रस्ट, इस पे आदमी बिलीव कर सकता है। और इनक्रेडिबिलिटी फ्रैंकनेस हो जाएगा। नहीं यार, इनक्रेडिबिलिटी, एक क्रूडलिटी आदमी जो होगा, एक क्रूडल आदमी जो होगा वो हर चीज़ पे बिलीव करेगा। इनक्रेडिबिलिटी स्केप्टिसिज्म, ये ऊपर जाएगा। अब क्या बचा, इंजीनियसनेस और डिसइंजीनियसनेस। मेरे ख्याल से सेकंड का डी होना चाहिए। आ, ये देखो सेकंड का डी है, बस मिला लो, सही है यार, सब मिला लो। इंजीनियस, इंजीनियस, नेव, नेव का मतलब क्या होगा, तो क्रीड हो गया, यहाँ पे मिल गया। गलीबल जिसको इलिटरेट कर सकते हो, incredible, naive, inexperience, worldly, document proving privilege credentials, unbelievable, ऐसा आदमी जिसको जिसको तुम बिलीव नहीं कर, श्रूडनेस, क्लियरनेस, जिसके अंदर इंजीनियस, जिनिटी। मेरे ख्याल से फर्स्ट का एफ होना चाहिए। शिट, फर्स्ट का जी है भाई लोग, देखोगे गलती हो गई हमसे, कंफ्यूजन। और सेवेंथ का क्या होगा फिर, सेवेंथ का एफ होगा, ठीक, यहीं पे कंफ्यूजन है, बाकी सब सही है। मैं अब ना यहाँ पे बगल में लिख दिया करूँगा, ऐसे गोजू मोजू में ना बहुत दिक्कत हो रही है। Indefatigability, a sign of physical and emotional health. Indefatigability थकने का साइन है, the sign of physical and emotional health. हाँ, जो आदमी हेल्दी होगा वही तो भाग के दौड़ेगा। Is ingenuousness, ingenuousness a normal quality of a young childhood. हाँ, Is ingenuity a character of inventors? हाँ। Are some adolescents naive? हाँ। Are unintelligent people often gullible? ना। हाँ हाँ, उनको इजीली ट्रिक कर सकते हो तुम, बेवकूफ़ बना सकते हो। हाँ। Does an incredible story invite belief? No. Do people generally live by a credo? हाँ, एक रूल, मोरल कंस्ट्रक्ट कर। Does our constitution guarantee certain rights to American irrespective of their creed? हाँ। Are ingenious people sometimes ingenuous? Hmm, नहीं। Do we generally give credence to incredible story? Credence to incredible story नहीं, तभी तो अनबिलीवेबल है। वाह, नींद आने लगी। Inexperienced, unsophisticated, naive, believing, जिसको तुम बिलीव कर सकते हो, credulous, creed, religious belief, believable, credible, credible story है। Great reservoir of energy, indefatigable, frankness, ingenuousness, crafty, dishonest, disingenuousness, inventive, clever, clever, uh, incredible नहीं, ingenious, genius, easily tricked, gullible. अच्छा, गलीबल बातें भी ऐसी हैं जो आराम से आपको पचा ली जाएं। स्केप्टिकल, इनजेनुअस होगा यहाँ पे, इन नहीं, स्केप्टिकल है ना, क्रेडुलस, इनक्रेडुलस, इनक्रेडुलस, अनबिलीवेबल, जिसको आप बिलीव ही नहीं कर सकते हो, incredible, personal code, credence, credo. चलो, अरे एंड ऑफ सेशन 4। अब मिलते हैं अगले सेशन में, सेशन 34 में। तब तक के लिए बाय बाय।